आजकाल एक बहुत ही आम प्रॉब्लम हो चुकी है आम तौर पर आप सुनेंगे कि मुझे ऐसे डिटी की प्रॉब्लम है क्यों यह हो रही है इतनी जादा क्यूंकि हमारे लाइफस्टाइल में बहुत सारे ऐसे चेंजेज आए हैं जिसके विज़े से हमारे डाइटरी चेंज कर चुके हैं जग फूड इटर्फ जुकाव जादा हो गया है कोल्ड रिंग्स हो गया शालन चीजै हम खा एतनी यह मिल्स श्किप कर देते हैं जलडी जलडी काम के चकर में मील्स बीक to drag को-फी पिलेते हैं चाई पिलेते हैं छाय पीपलेते यह बहुत rib AU 5 पिलेते Alepa हों मिर्च मसाला तली भुली चीजे जादागे राजमा चोले औरगृजлять की बादेधकी खाने से हमें ये problem sdt की जो है वो आम तोर पर हो जाती है जादा तर sdt किने होती है जिनकी पाच्छन शक्ती खराब रहती है या फिर जिन्हें constipation की problem है cubs की problem है उन लोगों को gas की समस्या जादा होती है gas की समस्या से पेट से जुड़ी कई और बिमारियां अभी आपको हो सकती हैं तो इसके लिए हम लोग आज बात करेंगे कि कैसे अजवायन हमें गैस की समस्या से निजाद देती हैं अजवायन के क्या ऐसे फाइदे हैं अजवायन हैं जो ना सिर्फ आपके खाने का जायका बढ़ा रही है बलकि साथ ही साथ आपको healthy भी बना रही है अजवायन को हम usually पेट में दर्ध होने के लिए या पेट की गैस बनने के लिए यूज करते हैं इसे हम एक medicine की तरह यूज करते हैं इसके कई सारे फाइदे हो सकते हैं और हम इसे carom seeds की नाम से भी जानते हैं अगर आपको acidity की problem रहती है तो अजवायन का सेवन आपके लि भी बहतर करता है साथ ही साथ weight loss के लिए इसको use किया जा सकता है आप अजवायन को सिर्फ चबाकर भी ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ चबाकर गुनगुना पानी पी लीजे फिर उसके बाद इस तरह से भी ले सकते हैं या फिर अजवायन का पानी उबाल कर उसको उ अगर हो सकता है, अजवायन का पानी अगर आप नियमित रूप से ले रहे हो, तो दिल की बिमारियों से भी आपको बहुत जादा जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं दिल की बिमारियों की वज़े से, वो भी आपको उससे भी निजात मिल जाएगा, अजवायन में पाया जाने वा अपज पेट फूलन और मजली में फइदेमहंद होती है जळाइन इसको बहुतुआ जाला फाइदेमंद होती है, जवाइन ना किल आपका पाच्छन बहते एप करेगी आपको डायिजिशन बहते करेगी बलकि मेटर अपोषो कहीं पर सब्सक्दैं टू थेक का प्रॉब्लम दांत में दर्द का प्रॉब्लम जो है वो बहुत जादा हो रहा है तो अजवायन को अगर आप ले रहे हैं तो दांत के दर्द से भी आपको रहत पाने में इसे help मिलेगी तो देखा आपने acidity किन कारणों से हो रही है ये हमने बात की और अजवायन हमारे acidity के लिए कैसे beneficial है ये भी हमने बात की अजवायन के और भी फाइदों के बारे मैंने आप लोगों से बात की anti-acid गुन होते हैं जवायन के जिसकी वज़े से इसको हम acidity में use करते हैं ये हमारे पाचन को बहतर करने के साथ सथ हमारे मेटबोलिजम को भी बहतर करती है और वेट लॉस में भी help करती है अजवायन को blood pressure के लिए भी बहुत जादा अच्छा माना जाता है अजवायन का किसी भी रूप में आप सेवन करेंगे अगर तो वो बहुत जादा फाइदे मंद आपके लिए रहेगा इसी तरह के और भी health related, beauty related and fitness related videos के लिए subscribe कीजे the miracle help channel को and like कीजे and share कीजे इस video को thank you all for watching this video take care, bye bye, stay strong, stay healthy stay safe